आईए हम जानते हैं कि Adobe Scan app का account हम कैसे create करेंगे बहुत सारे बच्चों की complaint है कि उनका app वर्क नहीं कर रहा है उनको camera open करने में problem आ रहा है तो वो कोई problem नहीं है आपने अभी तक app download करने के बाद में अपना account create नहीं किया है तो आईए हम बताते हैं आपको कि आप अपना account कैसे create कर सकते हैं आपको अपना account create करने के लिए Adobe app scan को open कर लेना है जो आपका Adobe app है उसको आप open कर लेंगे उसके बाद आपको ये interface दिखाई देगा इसमें अगर आपके पास Google account है ये Facebook account है तो आप आसानी से login कर सकते हैं जैसे ही हम इस पे open करेंगे तो हमारे phone में जितने भी account login है वो सारे यहाँ पे दिखाई देंगे हम इसमें से अपना जो भी account select करना चाहें select कर सकते हैं मैं अपना खुद का account select कर लेता हूँ जैसे ही हम अपना account सेलेक कर लेते हैं यह loading करता है और loading के बाद में आप को open कर देता है अभी हमारा अप open हो चुका है आप देख सकते हैं कि हमारा camera परफेक्ट ली वर्क कर रहा है तो इसी तरह से आप अपना account भी create कर ले और scan app का एक बार trial जरूर कर ले फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमें जरूर बताएं